आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। बड़ी खबर आ रही है दोस्तों, फॉर्मर डीजी ISI ये जनरल बाजवा को as a Pakistani army chief succeed कर सकते हैं। ये हैं बाजवा, ये हैं फैज हमीद, लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद, और ये हैं अंजुम। अभी अभी हम इन तीनों की बात करेंगे। फिलहाल चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों हमारा ऑफिशियल इंस्टा अकाउंट लॉन्च हो गया है, इस पे हम न्यूज़, करंट अपडेट सब डालते हैं, तो आप इसको ज़रूर फॉलो करिए। तो देखो देखो कल खबर ये आई थी कि जो Pakistani army है उसने ISI chief फैज हमीद को पेशावर कॉप्स कमांडर नियुक्त कर दिया, वहां का चीफ बना दिया है। अब जो हमीद हैं वो army chief general Qamar Javed Bajwa के काफी क्लोज माने जाते हैं। तो लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम, इनको नया director general of inter services intelligence, general Hameed थे पहले, मैं आपको फिर से दिखाता हूं। ये हैं जनरल बाजवा, ये हैं फैज हमीद, ये ISI के चीफ थे, डायरेक्टर जनरल, बहुत जबरदस्त इनका तालिबान में काम था। और ये हैं अंजुम, लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम, इनको नया डायरेक्टर जनरल बना दिया है ISI का, और इनको ट्रांसफर कर दिया है। अब ये कहां चले गए हैं? पेशावर कॉप्स कमांडर में। तो अब ये बोला जा रहा है कि भाई देखो शायद शायद बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी है कि अब देखो जनरल कमर जावेद बाजवा का अब काम पूरा हो गया है, तो अब हमीद जो है वो नए जनरल बन सकते हैं। अब इसमें कितनी सच्चाई है वो तो अभी हम देखेंगे धीमे धीमे। अब जो ISI chief है वो हमेशा प्रधानमंत्री जो है वो अपॉइंट करता है और Pakistani army चीफ से कंसल्ट करेगा। देखिए सब आर्मी का ही चलता है, पाकिस्तान का संविधान संविधान कुछ नहीं है, सब आर्मी आर्मी और ISI ये जो बोलेंगे वही होगा। तो जो ISI chief की पोस्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है अगर Pakistani army की बात करें। और जब से पाकिस्तान बना है तब से ISI भी है। अब आर्मी ने स्टेटमेंट में यह बोला कि जो लेफ्टिनेंट जनरल हमीद है, he was posted out but his replacement जो की पोस्ट है ISI chief की, इसको इमीडिएटली अनाउंस नहीं किया गया। शुरुआत में ये बोला था कि तुरंत अनाउंस नहीं, लेकिन अभी ऑफिशियल हो गया। लेफ्टिनेंट जनरल अंजुम जो है वो इनकी जगह आए हैं। Lieutenant general Anjum Pakistani regiment of मतलब Punjab regiment of Pakistani army में बिलोंग करते हैं, कराची कॉप्स कमांडर। और अब इनको बनाया गया ISI का नया चीफ। काफी सख्त इनको बोला जाता है। बलूचिस्तान में भी फ्रंटियर कॉप्स को इन्होंने कम, कमांड किया था, ऐसा बोला जाता है। उन्होंने आतंकवाद के खिलाफ काफी ऑपरेशन चलाए थे। खैर बलूचिस्तान में क्या आतंकी, वो तो तो यही चीज है।
जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं वो इनको और इनके जो सबॉर्डिनेट्स हैं वो इनको man with a glacier brain बोलती है। दिमाग बहुत शार्प है और रिफ्लेक्सेस भी उतने शार्प हैं और बताते हैं कि काफी गुड लिसनर है और गुड ऑब्जर्वर है और उतना ही बोलते हैं जितना बोलना चाहिए। अब इनके जो पिछले थे लेफ्टिनेंट जनरल हमीद, इनको 2019 में डीजी बनाया गया था, आईएसआई का चीफ बनाया गया था। हमीद जनरल कमर जावेद बाजवा के काफी क्लोज माने जाते हैं। ढाई साल तक ये रहे और उसके बाद इनको रैंक ऑफ लेफ्टिनेंट जनरल दे दी गई। ठीक है, अब जो तालिबान ने टेक ओवर किया है, इन तीनों का काम बड़ा क्रूशियल माना गया है। जो भी तालिबान ने, भाई देखो नॉर्दर्न रेजिस्टेंस इधर था पंजशीर में, तो नॉर्दर्न रेजिस्टेंस को मारना जो था, जो रेजिस्टेंस फोर्सेस को खत्म किया है भाई, पाकिस्तान की आर्मी ने पूरा उनको सपोर्ट दिया ना तालिबानियों को, तभी तो मार पाए, उनकी आर्मी देखने को मिली है, तो ये इन्हीं की बदौलत हुआ। और तालिबान ने भी जो विक्ट्री हासिल की उसमें पाकिस्तान का फुल ऑन सपोर्ट था, फुल ऑन। तो वो इसमें ये भी शामिल थे लेफ्टिनेंट जनरल फैज और जावेद बाजवा, तीनों का कंट्रीब्यूशन था ये चीज। अभी तो जनरल बाजवा का तीन साल है, 2019 में इनको अपॉइंट किया था, नवंबर 2022 में ये रिटायर होंगे। सीनियर मोस्ट जनरल अभी कौन है, इनके बाद कौन? Lieutenant general normal, Noman Mahmood, lieutenant general Hamid, ये सीनियर मोस्ट जनरल हैं। लेकिन ये जो न्यूज है ये थोड़ा सा परेशान करने वाली है। अब हो सकता है, बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी है कि फैज हमीद को अगला जनरल कमर बाजवा के बाद अगला जनरल जो है वो बना दिया जाए, next chief of Pakistani army, ये चीज तो नहीं, सॉरी, ये जनरल बाजवा 2016 में अपॉइंट किए गए थे, छह साल का, नवंबर 2022 में छह साल का टेन्योर इनका कंप्लीट होगा। अब ऐसा पाकिस्तानी आर्मी वॉचर्स ये भी बोल रहे हैं कि भाई जनरल बाजवा को हो सकता है दो साल का टेन्योर और मिल जाए, इनका एक्सटेंशन हो जाए। लेकिन जिस तरीके से जनरल हमीद ने परफॉर्म किया है भैया, पेशावर कॉप्स में रहे हैं ये, और उसके बाद फिर जैसे इन्होंने तालिबान को सपोर्ट किया, आर्म्स, एम्यूनिशन, मेडिकल सपोर्ट दिया और तालिबान जीत गया अफगानिस्तान, तो ये भाई जो करेगा उसको जाहिर सी बात है नवाजा जाएगा। पंजशीर रेजिस्टेंस खत्म हो गया है एक तरीके से, और उसमें पाकिस्तानी आर्मी का बहुत बड़ा रोल है। ऊपर से हक्कानी नेटवर्क, भाई देखिए पाकिस्तान डोमिनेटेड गवर्नमेंट बनी अफगानिस्तान में, हक्कानी नेटवर्क पूरा चला रहा है, तो इसमें जनरल्स का बड़ा रोल है, आईएसआई का बड़ा रोल है। आपने देखा था ना कि सबसे पहले फैज हमीदी गए थे, यही ISI चीफ के ये सबसे पहले पहुंचे थे। फैज हमीद जो है, जैसे ही जब झगड़ा हो रहा था तो ये सबसे पहले गए थे। मुल्ला बरादर हालांकि वापस आ गया है। मुल्ला बरादर और हक्कानी, देखिए एक तरफ कौन है, एक तरफ वो है जिन्होंने अफगानिस्तान में लड़ाई की, तालिबान में जो ग्राउंड पे जो लड़े, दूसरी तरफ है हक्कानी नेटवर्क, जिसने पूरा सपोर्ट दिया और इनके लड़ाके भी शामिल थे। हक्कानी नेटवर्क को पाकिस्तान डोमिनेट करता है, पाकिस्तान डोमिनेटेड गवर्नमेंट इस समय अफगानिस्तान में बनी है। और ये जब फैज हमीद आया उसके बाद ये सब कुछ हो पाया। तो यानी कि जनरल हमीद जो है वो लगातार हक्कानी नेटवर्क से जुड़ा हुआ है, ये भी एक तो कमाल का काम। उसके बाद फिर मीरम शाह शुरा ऑफ द तालिबान, इससे भी डायरेक्टली टच में है, हक्कानिया मदरसा से डायरेक्टली टच में है। और अभी जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान में ना बहुत ज्यादा हमला करता है, तहरीक तालिबान पाकिस्तान में एक के बाद एक हमला करता रहता है, इससे भी नेगोशिएट कर रहे हैं। ये चीज है। अभी जो ये कॉप्स जिसका हिस्सा है ये, ये खाइबर पास, अफगानिस्तान पाकिस्तान बॉर्डर को, वही खाइबर पास जहां पे सारे के सारे एंशिएंट इंडिया में इन्वेजन्स होते थे, ये इनको कंट्रोल दिया गया है। और वखान बॉर्डर जो इधर जिनजियांग के पास है, ताकि जिनजियांग प्रोविंस में चाइना को कोई परेशानी ना हो सके, वो भी इनको जिम्मा दिया गया है। तो defence minister Mullah Yaqoob, interior minister Sirajuddin Haqqani जो तालिबान के हैं, पूरा पर्सनल एक्सेस है, मतलब जो हमीद बोलते हैं वही ये लोग करते हैं। ये चीज है। हो सकता है जनरल हमीद जो है ये टीटीपी को कन्विंस कर लें कि पाकिस्तान पे हमला मत करो, क्योंकि देखिए जब से तालिबान आया है तब से पाकिस्तान में हमले बढ़ गए हैं, जवान मारे जा रहे हैं। तो हो सकता है कि ये टीटीपी को पुश कर दे कि पाकिस्तान से सीज फायर हो जाए। ये चीज है। अब दोस्तों ये सब तो कयास लगाए जा रहे हैं। भारत के लिए क्या दिक्कत है? भारत के लिए दिक्कत ये है कि चाहे हमीद हो चाहे जो भी हो, भारत के खिलाफ नफरती बोएगा, और आईएसआई का चीफ है तब तो वो और नफरत बोएगा, मुश्किल रहेगी। वैसे ये चीज मान के चलिए कि आतंक का कोई वो, अम, एम तो होता नहीं, कोई ऑब्जेक्टिव तो होता नहीं है। ऑब्जेक्टिव बस एक ही होता है कि आतंक फैलाओ। तो जितनी भी कोशिशें हैं ये बेकारी जाने वाली हैं, क्योंकि ये ज्यादा समय तक जो ये पीस वैसे है नहीं अभी, ना ही तालिबान में आप देख ही रहे हो कि अफगानिस्तान में कितने बुरे हालात हैं, तो ना ही अफगानिस्तान में पीस है ना ही कहीं पे पीस है। तो मुश्किल वक्त बहुत ज्यादा आने वाला है, पाकिस्तान के लिए भी आने वाला है। ये आप देखते रहिए अभी क्या होता है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.